नमस्कार जी मैंने मीनू अब मैं बताने त्यारी हूँ कैसे लगते हैं किसी की बुरी नजर ये हैं पांच का में हम बच्पन से एक स्चद सुनते आ रहे हैं नजर लगने हैसी मानता है कि यदि इसी बच्चे को नजर लग जाए तो उसकी तवियत खराब हो जाती है या फिर वा थोड़ा अनमना सा हो जाता है कुछ लोग नजर लगने को सिर्फ एक बहम मानते हैं जबकि नजर लगना कोई मन का बहम नहीं बलकि ये विज्यानी क्रिया है जानिये क्या है नजर लगने का रहस्ता विज्यान के अनुसार शरीर में विदूत तरंगे होती हैं इन विदूत तरंगों से किसी प्रतार से बांदित होने पर शरीर लगवे का शिकार हो जाता है अदि शरीर की बिध्योतीय तरंकता से नजर वरने का सीधा समगाने भड़ो की तुलना में बच्चों को अधिक नजर लगती है क्योंकि बच्चों का शरीर कोमल होता है उता उनके शरीर में बिद्यूतिय चंता बड़ों की तुल्ना में कम होती है यदि कोई बच्चों को एक तक देखता रहता है तो उसकी नजरों की उर्जा, बच्चे की उर्जा को परवावित करती है जिसके करण बच्चा अनमना सा बिमार हो जाता है जोता बड़ी नजर से बचने के लिए ही बच्चों को कलर तीका दगाया जाता है या कला धागा पहनाया जाता है इसका भी बिज्ञानी करण है बच्चमा बिज्ञान यह मानता है कि कला रंग उश्मा का अवशोजय कहाता है जब बच्चे को काला ठीका या काला धागा बांगा जाता है तो वा किसी भी प्रकार की हुश्मा बुरी नजर को बच्चों में परवेश नहीं करने देता इसा स्यायम भी ही अवशोशित का देता इसी वज़े से बच्चों को नजर नहीं लगती धन्यवाद एचे न उनको झाल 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 झाल